हेलो दोस्तों, welcome back to my channel.
हेलो दोस्तों, welcome my back to channel.
आप लोग के हमारे चैनल में।
आप सभी को दोस्तों, ज़िंदगी में कोई आपसे जलता है तो आप उसे जलने दीजिए। याद रखिए, हमेशा जलने वाला चीज़ एक दिन राख हो जाता है, चाहे वो अहंकार वस्तु हो या इंसान कोई भी हो। इस इसीलिए दोस्तों, किसी को नहीं देखना चाहिए कोई हमसे कितना जल रहा है, उसको जलने दीजिए। एक दिन एक दिन राख ही हो जाएगा जल के। अपना काम में ध्यान देना चाहिए। और दोस्तों, यहाँ सुबह के समय था जो कि आठ बज रहा था और मेरा सुबह छः बजे, क्योंकि ठंडी का मौसम हो गया तो अब छः बजे उठते हैं और सारे काम करके झाड़ू पोछा, अब उतना घर ज़्यादा अच्छा से नहीं कर पाते हैं क्योंकि पाँच बजे उठने से अच्छा से घर भी सरिया देते थे। अब हाँ, झाड़ू पोछा कर लेते हैं, नहा धोआ लेते हैं, पूजा पाठ कर लेते हैं। उसके बाद यहाँ हम किचन में आ गए थे, आलू पहले से चढ़ा दिए थे, तो आज सोच रहे थे कि आलू पराठा बनाएंगे, तो इसीलिए आलू पहले ही चढ़ा दिए थे और आलू पराठा हम यहाँ बनाने जा रहे थे, जो कि आलू छील रहे थे। और टाइम हो रहा था आठ या साढ़े सात नहीं, आठ बज रहा था। आठ बजे किचन में घुस गए थे, जो कि अभी दूध वूध भी नहीं दिए थे इन लोगों को। क्रिस कृति सोई थी, इसीलिए क्रिस को भी वे तुरंत मतलब कुछ देर में जगा था। इसके पापा यहाँ नहा वहा लिए थे, पूजा कर रहे थे, तो हम अपना यहाँ बना रहे थे, क्योंकि इसके पापा नौ बजे जाते हैं, एक घंटा में मेरे को बनाना रहता है। और बीच में कृति भी जाग गई तो वे भी परेशान करने लगती है, रोने लगती है, तो फिर उसको भी हमको लेना रहता है, तो इसलिए हम फटाफट कर लेते हैं कि जगने से फिर जाग भी जाती है तो थोड़ा देर खेलती है, अपने पापा के पास भी रहती है। ऐसा नहीं है कि एकदम रोने लगी। इसके पापा रहते हैं तो ले लेते हैं। दोपहर के खाने में हमको बहुत प्रॉब्लम करती है, रोती है जब तो। और यहाँ हम ये प्याज काट रहे थे, क्योंकि इसके पापा फ्राई वाला बहुत कम खाते हैं और मसाला वाला, बिना मसाला को इनको अच्छा लगता है। बस प्याज, हरा मिर्च और धनिया पत्ता ऐसे ही डाल के हम बना देते हैं और बहुत टेस्टी भी लगता है बनाने से। और ऊपर से हम बटर वटर लगा देते हैं जब बनाते हैं तो। तो यहाँ सबसे पहले किचन में आए तो क्या करें, आटा हम लगा लेते हैं, सबसे पहले लगा के रख देते हैं। थोड़ा सा आटा को रेस्ट होने के लिए भी रख देते हैं, क्योंकि जब रोटी बनाते हैं ना तो बहुत सुंदर बनता है। और तुरंत आटा सानिए, तुरंत बनाइए ना तो अच्छा रोटी भी नहीं बनता है, इसलिए थोड़ा देर हम आटा को लगा के रख देते हैं और कुछ देर में बनाते हैं। फिर यहाँ हम ये बना रहे थे आलू अपना, क्योंकि उसमें आलू भर के आलू पराठा बनाएंगे, तो वहीं यहाँ मिक्स कर रहे थे हम। मिक्स करने के बाद हो गया मेरे, तो उधर को क्रिस कुछ बोल रहा था तो उसको देखने चले गए थे। फिर यहाँ आटा अपना थोड़ा देखिए सान लिए थे, फिर भी थोड़ा सा ऐसे कर रहे थे। और इसके पापा यहाँ कुछ पूछ रहे थे मेरे से, पता नहीं ऐसे कुछ बोल रहे थे, क्योंकि <laughs> आ के बीच बीच में कुछ कुछ उनको ज़रूरत जो रहता है, नहीं सामान मिलता है तो मेरे से फिर पूछते रहते, फिर हम बताते हैं कि यहाँ रखे हैं, तो फिर वह जाते हैं। और फिर ये देखिए, एक तरफ हम तावा चढ़ा दिए, एक तरफ हम आलू पराठा बनाएंगे और एक तरफ चाय चढ़ा देंगे, क्योंकि लेट हो जाता है ना। इसके पापा को फिर देखिए तैयार हो रहे हैं, अब ये जाके साढ़े आठ हो रहा है।
साढ़े आठ हो रहा है, फिर हम बनाएँगे, खाएँगे इसके पापा फिर चाय पियेंगे, तब जाते हैं नौ बजे। तो यहाँ हम जल्दी जल्दी कर रहे थे, लेट ही हो जाता है, पता नहीं बच्चे के साथ हो ही जाता है लेट। कभी क्रिस कुछ बोलेगा, कृति तो जग गई थी उस समय जब रोटी बनाने जा रहे थे आलू पराठा, तो वे जग गई थी। तो यहाँ उसके पापा उसको लिए थे, तो यहाँ मैं कर रहे थे, बना रहे थे और इसमें भर रहे थे। तो इसके पापा बोले कितना लेट, तुम रोज़ रोज़ लेट कर देती हो। अब क्या करें दोस्तों, आप लोग बताइए, बच्चे के साथ हो ही जाता है। और क्रिस यहाँ आते जाते रह रहा है, बस आ रहा है जा रहा है मम्मी। हम बोले अच्छे रुक जा बेटा, इन लोग को भी अभी दूध नहीं दिए, सोचे इसके पापा को कर दे। सुबह जल्दी उठ जाता है तो दूध दे देते हैं, जल्दी नहीं उठ पाता है ना तो नहीं दे पाते हैं। और आठ बजे से पहले उठ जाता तो दे देते क्रिस को, क्योंकि बिना बरस के दूध नहीं देते। बरस कराएंगे इसको तब ना दूध देंगे। हम बोल रहे थे जाओ बरस कर लो, तो कह रहे थे नहीं तुम चलो तुम चलो। हम बोले जाए पापा से मांग लो, तो नहीं जा रहा था। तो फिर यहाँ बनाने के बाद चाय भी छाने, फिर क्रिस को बरस कराते हैं, फिर दूध देंगे, फिर थोड़ा देर रिलैक्स घूमे फिरेगा, फिर हम आते भी हैं दोनों को साथ में। तो इतना काम हो जाता है मेरा बहुत ज़्यादा। और सुबह ठंडी के दिन में सुबह उठना, सारा काम करना, अकेले बहुत दो दो बच्चा देखना, इतना फुल एनर्जी के साथ काम करते हैं सोचिए। क्योंकि किसी ठंडी के दिन जितने अब तो अभी तो कुछ थोड़ा कम है ठंडी, और बढ़ते जा रहा है इधर तो ठंडी बहुत ज़्यादा। और क्रिस कृति को तो बहुत केयर करना पड़ता है, पर क्रिस तो बहुत बार बोलते हैं चप्पल पहनो, स्लीपर पहनो, क्रिस स्लीपर पहनो, पहनता भी नहीं है। यहाँ देखिए किचन में भी आ रहा था, फिर भी उसको बोल रहे थे कि बेटा स्लीपर पहनो, स्लीपर पहनो। फिर बोला मम्मी पापा बरस दे दिए, तो हम बोले ठीक है जाओ कर लो। तो कह रहे गिलास में पानी दे दो हम बाहर जाएंगे। तो हम बोले नहीं बेटा इधर कर लो, कह रहे नहीं हम बाहर जाएंगे। तो हम बोले ठीक है। ये आप लोग किचन में मेरी देख रही हैं धूप आ रहा है, जो कि मतलब सुबह में धूप हमको बहुत अच्छा लगता है। सुबह में किचन में आ जाता है, खिड़की भी खोल देते हैं कि चलो थोड़ा बहुत धूप आ जाए। और इसके पापा को उधर खा भी रहे हैं, दे दिए हैं, तो यहीं पराठा बना रहे हैं, दे दिए हैं। फिर अब चाय छानेंगे और चाय भी दे देंगे। और मेरा चाय तो आज तो दोबारा हम गरम करके पिए चाय, क्योंकि लेट हो गया था काफ़ी। फिर क्रिस को आज दूध भी नहीं देते, दूध वूध देने के बाद फिर जाके हम चाय पिए अपना। और कृति भी जग गई थी तो उसको भी दूध पिला दिए, और क्रिस दोनों को देने के बाद फिर हम अपना चाय पिए। और फिर क्रिस को दस बजे हम नाश्ता करते हैं। इसके पापा तो नौ बजे कर लेते हैं क्योंकि इनको जाना रहता है, और हम अपना दस बजे करते हैं। क्रिस कृति <laughs> सब साथ में हम लोग तीनों आदमी करते हैं, क्योंकि दूध पिला देंगे नौ बजे, ऐसे आठ बजे इन लोग सात बजे दूध पी लेते हैं तो ठीक हो जाता है। इन लोग भी नौ बजे से नाश्ता कर लेते हैं तो मैं भी कर लेती हूँ। अब बच्चों के साथ क्योंकि हम खा लेंगे तो बच्चों को भी लगता है साथ में खिला ले। अब उसके बाद यहाँ हम अपना काम ख़त्म करके, ये दोपहर का था, दोपहर का कितना बज रहा था, साढ़े ग्यारह, साढ़े ग्यारह बारह बज रहा था उस समय के, जो कि हम यहाँ सब्जी काट रहे थे।
सोचे सब्ज़ी काट के तुरंत बना दे। तो इन लोग कहाँ क्रिस आकर फिर मेरे को परेशान कर रहा था, मम्मी ये हुए। तो हम इससे बात कर रहे थे, हम बोले हाँ बेबी को ध्यान रखो, जाओ बेबी को देखो। तो बार बार ना बहुत परेशान करने लगता है, इतना परेशानी करता है ना क्रिस की कहिए मत। फिर यहाँ बंद करके फिर हम बाहर चले गए थे दोनों को, क्रिस और कृति को लेकर। और क्रिस साइकिल चला रहा था तो हम बोले कि चलो चला, वह बैठे रहते थे तो वो वही बोलते हैं मम्मी चलो चलो साइकिल चलाएंगे, तो हम बोले ठीक है चलो। तो फिर यहाँ काटे भी नहीं सब्जी, थोड़ा सा काटे क्योंकि आलू वालू कहाँ भी काटे हैं, कुछ नहीं, चले गए। क्रिस और साइकिल चला रहा था, कृति भी खेल रही थी, जो थोड़ा सा क्लिप इसमें भी ऐड किए हुए हैं, आप लोग देखिएगा। और फिर हम चले गए क्रिस को लेकर। चलिए दोस्तों देखिए आप लोग फुल वीडियो, और जिन जिन लोग नए लोग होंगे प्लीज़ प्लीज़ मेरा चैनल सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बेल आइकन घंटी दबा दीजिएगा ताकि जो भी हम नए नए वीडियो डालें आप लोग के पास नोटिफिकेशन चला जाए। और यहाँ हम बंदा गोभी काट रहे थे क्योंकि लग रहा था कम है। चलिए देखिए आप लोग वीडियो। चलो आजा। कृति चप्पल हाथ में क्यों ली है? है दो इधर, दो पहना दे बेटा। देखिए मेरे को देखकर कैसे भाग रही है। इधर आओ, बहुत बदमाश हो गई है।